नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। arvindkejriwal क्या अब अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बना रहे हैं? ये सवाल आखिरकार क्यों? दरअसल आपको बता दें कि जमीन घोटाले मामले में आज झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर ईडी का शिकंजा कसता हुआ नजर आ रहा है। ईडी पूछताछ हेमंत सोरेन से कर रही है या फिर ईडी की पूछताछ से घबराकर हेमंत सोरेन कहीं भाग गए हैं? ये तमाम सवाल लगातार बनते हुए हेमंत सोरेन को लेकर नजर आ रहे हैं। यहां पर सुबह से ही ऐसी कई खबरें सामने आई जिनमें हेमंत सोरेन को लेकर अलग-अलग दावे किए गए। अब हेमंत सोरेन को आठ समन भेजे गए थे ईडी द्वारा और नौवें समन के बाद आनन फानन में किस तरह से हेमंत सोरेन दिल्ली पहुंच जाते हैं और आज उन्हें लेकर के तमाम तरह के दावे किए जा रहे हैं कि या तो वो जेल चले जाएंगे या फिर वो कहीं गायब हो जाएंगे। और इन तमाम दावों से अब कहीं ना कहीं arvindkejriwal घबराते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अगला नंबर अब यहां पर arvindkejriwal का ही हो सकता है। जानकारी दे दें कि दिल्ली की आबकारी नीति से जुड़े शराब घोटाले मामले में ईडी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal को चार बार समन भेज दिया है। चारों ही समन को arvindkejriwal ने सिरे से ठुकरा दिया और यहां पर ईडी पर ही कई गंभीर आरोप लगा दिए, जिसके बाद अब हो सकता है कि आज जो हाल हेमंत सोरेन का हो रहा है वैसा ही हाल यहां पर अब arvindkejriwal का भी होता हुआ देखा जा सकता है। और ऐसे में अगर arvindkejriwal को भी ईडी गिरफ्तार कर लेती है तो उनका जेल से बाहर निकलना उतना ही मुश्किल हो जाएगा जितना कि ManishSisodia और संजय सिंह का है। दोनों ही नेता कई महीनों से तिहाड़ जेल में बंद हैं, लेकिन उन्हें अब तक राहत नहीं मिली है। और ऐसे में अगर arvindkejriwal भी गिरफ्तार हो जाते हैं तो उनका भी जेल जाना लगभग तय है। तो क्या यहां पर अब अपनी सरकार को बचाने के लिए arvindkejriwal भी अपनी पत्नी सुनीता केजरीवाल को मुख्यमंत्री बना सकते हैं? क्योंकि अगर arvindkejriwal गिरफ्तार हो जाते हैं तो जाहिर तौर पर सरकार को गिराने की पूरी कोशिश विरोधी दलों द्वारा की जाएगी। तो क्या अब अपनी सरकार को बचाने के लिए arvindkejriwal पत्नी सुनीता केजरीवाल को मुख्यमंत्री पद यहां पर अब आने वाले समय में सौंपते हुए नजर आ सकते हैं? क्या लगता है आपको? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए NEXT9NEWS के साथ।